हेलो दोस्तों, क्या आप लोगों ने यूपी टेट 2021 के लिए तैयारी शुरू कर दी है? अगर आप लोगों ने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है तैयारी को, दोस्तों आज ही स्टार्ट कर दीजिएगा। और जो लोग पहले से लगे हुए हैं, बहुत अच्छी बात है। दोस्तों यूपी टेट के अगर फॉर्म की हम लोग बात करें कि यूपी टेट के फॉर्म कब आएँगे, कब से आवेदन होंगे, फ़ीस कितनी रहेगी और क्या इस बार नेगेटिव मार्किंग रहेगी, क्या इस बार जो लाइफ टाइम validity थी वो रहेगी, तो इस पर चर्चा हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक देखेंगे और वीडियो को लाइक शेयर कर देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो यूपी टेट, जैसे कि आप लोगों के थंबनेल पर लिखा हुआ है कि यूपी टेट परीक्षा 2021 के लिए हम लोग बात कर रहे हैं। देखिए, दिसंबर के अंत में आपके आवेदन स्टार्ट हो जाएँगे। पहले मैं आपको यही न्यूज़ दिखा देता हूँ कि अंत में होंगे या कब होंगे। सबसे पहले देखिएगा, आज की न्यूज़ देख सकते हैं आप लोग कि यूपी टेट के लिए आवेदन दिसंबर के अंत तक। ठीक है, मैं थोड़ा सा इसको पढ़ देता हूँ डियर यहाँ पे कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि यूपी टेट 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया इस माह के अंत तक शुरू हो सकती है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से शासन के पास यूपी टेट कराए जाने का प्रस्ताव तैयार करके भेजा गया है और शासन के पास भेजे गए प्रस्ताव में यूपी टेट के लिए आवेदन प्रक्रिया दिसंबर के अंत तक शुरू करनी है। ठीक है, तो ये जो है ना आपका नोटिफिकेशन जो आएगा वो आएगा आपका दिसंबर के अंत तक, यानी कि ये जो माह चल रहा है, बस ऐसा मान के चलो एक सप्ताह बाकी बचा है। अब ये जो पेपर है, पेपर कब हो सकता है दोस्तों? पेपर हम लोग बोल रहे थे कि फरवरी में होगा, यानी कि अखबार की कटिंग के अकॉर्डिंग जो है फरवरी के अंत में होगा, लेकिन दोस्तों फरवरी के अंत में नहीं हो सकता। ये मेरा ही राय है। मेरी राय है कि मार्च के प्रथम सप्ताह में ये पेपर होगा। ठीक है, तो मार्च में दोस्तों आपका पेपर होगा। यूपी टेट में आपको पता है कि लेवल ठीक ठाक सा आता है। पिछली बार का पेपर अगर आप लोग उठाकर देखेंगे, एनालाइज करेंगे, ईवीएस, सीडीपी, हिंदी, मतलब सारे सब्जेक्ट बहुत ही कठिन थे। मतलब ऐसा नहीं कह सकते हम लोग कि जब बिगड़ तैयारी किए हुए कोई भी स्टूडेंट्स अच्छे मार्क्स, यानी कि मैं कह सकता हूँ पास तो हो ही नहीं सकता, सिंपल सी बात है। ठीक है, तो कठिन तैयारी आप लोगों को करनी होगी। और अगर मैं बात करूँगा लाइफ टाइम validity की, तो दोस्तों अब की बार जो है वो लाइफ टाइम validity नहीं है, इस पर अभी तक मंजूरी नहीं मिली है, इस पर विचार चल रहा है। अब देखिएगा, अगर लाइफ टाइम validity नहीं मिली है तो निगेटिव मार्किंग भी नहीं होगी, ये भी आपका कंफर्म है। क्योंकि अगर निगेटिव मार्किंग जब ही होगी जब आपकी लाइफ टाइम validity हो जाएगी। क्योंकि भाई जब लाइफ टाइम validity होगी तो सीधी सी बात है यूपी टेट के अंक जुड़ने अनिवार्य हो ही जाएँगे, है ना। यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेकर आएँगे तभी कंपटीशन अच्छे से जाएगा। तो अब की बार देखिए लाइफ टाइम validity नहीं है और ना ही दोस्तों अब की बार नेगेटिव मार्किंग है। अगर मैं फ़ीस की बात करूँगा, फ़ीस तो वैसे तो हर साल देखिएगा दोनों पेपर के लिए छः सौ रुपये फ़ीस जाती थी, एक पेपर के लिए चार सौ रुपये फ़ीस जाती थी। देखते हैं अब की बार गवर्नमेंट इसको बढ़ाती है कम तो करने का सवाल होता ही नहीं है, ठीक है, बढ़ाने की सोच सकते हैं आप लोग, कम नहीं कर सकती। तो गाइज अगर मैं बात करूंगा पासिंग मार्क्स की, तो पासिंग मार्क्स में जो है जनरल के लिए 90 नंबर हैं, यानी कि 150 में से 90 नंबर, और 82 एससी, एसटी, ओबीसी और विकलांग व्यक्तियों के लिए, दिव्यांग व्यक्तियों के लिए। प्यारे साथियों, और ये जो validity रहती है पाँच साल रहती है, यूपी टेट की validity पाँच साल रहती है, ठीक है। तो इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है और सारे क्वेश्चन अनिवार्य हैं आपके, सब कर आ सकते हैं, ठीक है। जो भी आपकी क्वेरी है, अगर एज की बात करूंगा, एज में आप लोग फोर्टी ईयर तक भर सकते हो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यूपी टेट से संबंधित अगर आपका कोई सवाल है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बात रही तैयारी की, अपने यूट्यूब चैनल पर भी तैयारी चल रही है। और अगर आपको पेड कोर्स लेना है, बिल्कुल ही अनअकैडमी को तो जानते होंगे, अनअकैडमी पर आप लोग तो मुझे मैसेज कर सकते हैं, पूरे पेड कोर्स के बारे में मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye.